हेलो गाइस, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं chemistry के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए होने वाले हैं। और आज के इस वीडियो में हम पी ब्लॉक एलिमेंट के आईएमपी क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे 2021 के लिए, तो आपको एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है, because जितने भी क्वेश्चन हम आपको दे रहे हैं वो प्रीवियस टेन ईयर के क्वेश्चन पेपर से लिए गए हैं। इसके अलावा ये सभी क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम 2021 के लिए बहुत ज़्यादा आईएमपी हैं। तो चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर mpboard से रिलेटेड हर एक स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड कराया जाता है। तो सबसे पहला फर्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, describe Brodie's ozoniser with diagram. अब यहाँ पे जो आपका ब्रोडीज ओजोनाइजर है ये आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना है, इसकी मेथड एक्सप्लेन करना है और डायग्राम भी बनाना है। तो देखिए जितने भी टाइप के ओजोनाइजर हैं इस चैप्टर में वो पूरे आपको करना है, एक भी ओजोनाइजर नहीं छोड़ना है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, draw level diagram of laboratory method of phosphine and chemical equation. अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको सबसे पहले तो फॉस्फीन की केमिकल इक्वेशन राइट करना है, उसके बाद डायग्राम बनाना है, then आपको पूरी प्रोसेस मेथड राइट करना है फॉस्फीन की, how phosphine formed, कैसे बनती है। लेबोरेटरी मेथड यहाँ पे पूछी गई है, तो आपको लेबोरेटरी मेथड यहाँ पे बतानी है फॉस्फीन की। तो ये क्वेश्चन भी दो, तीन या फिर पाँच मार्क्स में पूछा जा सकता है, चार मार्क्स के लिए भी बन सकता है। तो देखिए दोनों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आईएमपी है, एक भी क्वेश्चन आपको नहीं छोड़ना है। और देखिए बच्चों को डाउट रहता है, बच्चे सोचते हैं कि chemistry का पेपर बहुत टफ आता है, लेकिन ऐसी बात नहीं है, chemistry का पेपर बिल्कुल ईजी आता है। आप 2020 का पेपर उठा के देखेंगे तो बिल्कुल सरल पेपर आया है, और 2021 में तो और सरल आने वाला है because Covid चल रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, फालतू बात नहीं करेंगे हम यहाँ पे। Describe the laboratory preparation of chlorine. अब यहाँ पे आपको डिस्क्राइब करना है क्लोरीन की जो मेथड होती है लेबोरेटरी प्रिपरेशन क्लोरीन की, यहाँ पे क्लोरीन कैसे बनती है लेबोरेटरी में, आपको पूरी मेथड एक्सप्लेन करना है, इसकी इक्वेशन राइट करना है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन भी तीन या चार मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है, बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यहाँ पे एक नीचे क्वेश्चन है, explain bleaching action of C L two and S O two. यहाँ पे आपको ब्लीचिंग एक्शन एक्सप्लेन करना है सी एल टू और एस ओ टू के लिए। इसके बाद है हमारा next question, write main differences between the properties of white phosphorus and red phosphorus. ये क्वेश्चन आपका एनसीईआरटी का है, अगर बच्चों के पास एनसीईआरटी है तो आप एनसीईआरटी में देख सकते हैं, आपको इसका आंसर भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको डिफरेंस राइट करना है, जो मेन डिफरेंसेस हैं रेड फॉस्फोरस और वाइट फॉस्फोरस के बीच में। अगर एक क्वेश्चन तीन मार्क्स के लिए बन रहा है तो तीन से चार पॉइंट नोट करना है। अगर एक क्वेश्चन पाँच मार्क्स के लिए पूछता है तो मिनिमम आपको पाँच पॉइंट राइट करना है, तब जाके आपको पाँच मार्क्स मिलेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है हमारा next question, explain Simon Helsinki ozonizer for the manufacture of ozone and draw a level diagram. अब यहाँ पे साइमन हेल्स्की जो आपका ओजोनाइजर होता है, ये ओजोन को मैन्युफैक्चर करता है और इसका डायग्राम भी आपको बनाना होगा यहाँ पे। तो साइमन हेल्स्की बहुत इजी है ये ओजोनाइजर, अगर आपको नहीं आता आप कमेंट करेंगे तो इसके ऊपर हम अलग से वीडियो बना देंगे, आपको पूरा एक्सप्लेन कर देंगे। यहाँ पे आपको सबसे पहले तो साइमन हेल्स्की ओजोनाइजर की डेफिनेशन देना है, मीन्स इसको एक्सप्लेन करना है, समझाना है। उसके बाद मैन्युफैक्चर ऑफ ओजोन, इसकी एक इक्वेशन होती है, वो आपको नोट करना है। देन आपको डायग्राम बनाना है, तो यहाँ पे इसका काम हो जाएगा। पाँच मार्क्स के लिए या फिर चार मार्क्स के लिए एक क्वेश्चन बन सकता है, बहुत आईएमपी है, तो आपको एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है। टोटल छः क्वेश्चन आज हमने आपको दिए हैं, तीन क्वेश्चन यहाँ पे आप देख सकते हैं और तीन क्वेश्चन यहाँ पे हैं, पाँच क्वेश्चन हमने देख लिए। अब लास्ट क्वेश्चन है, write formula structure and oxidation state of any three oxo acid of phosphorus, chlorine and sulphur. अब देखिए एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आईएमपी है, यहाँ पे क्वेश्चन किस टाइप से बनेगा, write formula and structure. Formula और स्ट्रक्चर भी पूछ सकता है और ऑक्सीडेशन स्टेट भी पूछ सकता है। तो आपको तीनों चीज़ें अच्छे से तैयार करना है। अब किस किस के लिए पूछ सकता है, तो सबसे पहला तो क्लोरीन के लिए कम पूछा जाता है, सबसे ज़्यादा पूछा जाता है सल्फर और फॉस्फोरस के लिए। तो यहाँ पे आपको फॉस्फोरस और सल्फर के लिए अच्छे से तैयार करना है, उसके बाद क्लोरीन के लिए तैयार करना है। और यहाँ पे देखिए थ्री ऑक्सो एसिड लिखा हुआ है, तो थ्री ऑक्सो एसिड आपको क्लोरीन के राइट करना है और फाइव राइट करना है आपको फॉस्फोरस के और फाइव राइट करना है आपको सल्फर के। तो यहाँ पे फाइव ऑक्सो एसिड आपको फॉस्फोरस के राइट करना होगा, फाइव ऑक्सो एसिड सल्फर के राइट करना होगा और थ्री ऑक्सो एसिड आपको क्लोरीन के राइट करना होगा। अब क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे एक क्वेश्चन में तीनों चीज़ों के ऑक्सो एसिड नहीं पूछे जाएंगे। सबसे पहला एक क्वेश्चन बन सकता है कि write five oxo acid of phosphorus and draw a structure. तो देखिए इस टाइप का क्वेश्चन बन सकता है, फॉस्फोरस के पूछ लेगा या फिर सल्फर के पूछ लेगा, या फिर और में भी क्वेश्चन बन सकता है write formula and structure and oxidation state of any five oxo acid of phosphorus. Five होते हैं फॉस्फोरस के, फाइव होते हैं सल्फर के और थ्री होते हैं क्लोरीन के। क्लोरीन के थ्री पूछेगा। तो यहाँ पे इस टाइप से आपको पूरे क्वेश्चन करना है। I hope video सभी को पसंद आया होगा। अगर किसी भी क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं मिलता है या फिर डाउट आपको लगता है किसी भी क्वेश्चन में, तो आप कमेंट कर सकते हैं या फिर आप इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। वन Study Gear हमारी इंस्टाग्राम ऑफिशियल आईडी है, आप इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं अगर कोई भी दिक्कत आती है।
तो चलिए आज का ये वीडियो यहाँ पे समाप्त करते हैं। I hope video सभी को पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, बिकॉज आप वीडियो को लाइक करते हैं तो हमारा हौसला बढ़ता है ऐसे वीडियो बनाने के लिए और हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करा पाते हैं। And guys thanks for watching.